Welcome to our YouTube channel learn with NH. आज के इस वीडियो में दोस्तों हम 24 अक्टूबर को सेट का जो एग्ज़ाम हुआ है आपका मॉर्निंग शिफ्ट में, उसके आंसर की देखेंगे। जो भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट सवाल है वो हम देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, राजपत्रित अवकाश जो है दोस्तों इसको इंग्लिश में क्या लिखा जाएगा? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा गेजेटेड हॉलीडे। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, a person who is in charge of the objects और works of art in a museum. तो यहाँ पर दोस्तों मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर क्या हो जाएगा, इसके लिए वर्ड चूज़ करना है, तो ये आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, कुरेटर हो जाएगा दोस्तों। अगला सवाल देखिए, choose the word opposite in a meaning to. तो यहाँ पर डिसवेल्ड का पूछा गया है दोस्तों, इसका मतलब होता है वेरी टाइडी, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा टाइडी, क्योंकि यहाँ पर अपोजिट पूछा गया है। अगला सवाल देखिए, दूर स्थित एक ऊंची इमारत का पूरा प्रतिबिंब निम्नलिखित का उपयोग करके हमेशा देखा जा सकता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर उत्तल दर्पण होना चाहिए। अगला सवाल है, जब प्रकाश की एक किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो क्या होता है? जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है दोस्तों तो यह अभिलंब से दूर मुड़ जाती है। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट होना चाहिए। अगला सवाल है, एक अवतल लेंस की फोकस दूरी 50 सेंटीमीटर है तो उसकी क्षमता क्या होगी? तो उसकी क्षमता क्या हो जाएगी दोस्तों, यह आपकी माइनस टू डायप्टर हो जाएगी। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि आपकी जो क्षमता होती है दोस्तों, जो पावर होती है वो आपकी वन बाई एफ होती है नेगेटिव में, तो ये वन अपॉन फिफ्टी हो जाएगा और सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे तो यहाँ पर माइनस टू डायप्टर हो जाएगा दोस्तों। अगला सवाल देखिए, पश्चिमी राजस्थान में गरीबी उन्मूलन को किसकी सहायता से क्रियान्वित किया जा रहा है? तो गरीबी उन्मूलन जो है इसको किसकी सहायता से क्रियान्वित किया जा रहा है? I F A D, option B correct हो जाएगा, international fund for agriculture development. अगला सवाल है, राजस्थान राज्य खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति निगम की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो ये किस वर्ष में हुई थी? 2010 में हुई थी। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। अगला सवाल है, F E two O three plus three C O two F E plus three C O two reaction दी गई है, ऊपर दी गई रासायनिक अभिक्रिया में अपचायक है। अपचायक का मतलब किसका यहाँ पर ऑक्सीकरण हुआ है? तो सी ओ का यहाँ पर ऑक्सीकरण हुआ है दोस्तों, इसमें ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जुड़ा है, तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक परिवर्तन की विशेषता नहीं है? तो यहाँ पर कौन सी भौतिक परिवर्तन की विशेषता नहीं है? तो नए पदार्थ का निर्माण होता है, ये यहाँ पर गलत दिया गया है। भौतिक परिवर्तन में आपके नए पदार्थ का निर्माण नहीं होता है, नए पदार्थ का निर्माण आपका रासायनिक परिवर्तन में होता है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में निरर्थक का संधि विच्छेद होगा। तो निरर्थक का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा दोस्तों? ये आपका निधन अर्थक हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में सु प्लस उक्ति की संधि होगी, तो सु प्लस उक्ति की संधि सुक्ति हो जाएगी। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से किस भारतीय एथलीट को भारतीय ट्रैक और फील्ड की रानी या गोल्डन गर्ल के नाम से जाना जाता है? तो ये पीटी उषा हो जाएगी। ऑप्शन बी करेक्ट होगा यहाँ पर। अगला सवाल देखिए, नमस्ते योजना निम्नलिखित समूहों में से किन कर्मियों से संबंधित है? तो नमस्ते योजना किससे संबंधित हो जाएगी? ये आपके स्वच्छता कार्मिक से संबंधित हो जाएगी। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा।
अगला सवाल देखिए, विश्व दृष्टि दिवस 2023 की थीम विषय क्या थी? तो विश्व दृष्टि दिवस 2023 की थीम क्या हो जाएगी? कार्य करते समय अपने नेत्रों के स्वास्थ्य का ध्यान रखें, love your eyes at work. Option B यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, love your eyes at work. अगला सवाल देखिए, एक्सेल में एक वैलिड फॉर्मूला किससे शुरू होता है? तो फॉर्मूला इज इक्वल टू से शुरू होता है दोस्तों। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? तो यहाँ पर कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? तो ये आपका प्रोजेक्टर हो जाएगा। प्रोजेक्टर आपका आउटपुट डिवाइस है दोस्तों। स्कैनर, टच स्क्रीन, माउस जो है ये इनपुट डिवाइस हो जाएंगे। अगला सवाल देखिए, जैसलमेर का प्राचीन नाम क्या था? तो जैसलमेर का प्राचीन नाम क्या हो जाएगा दोस्तों? ये मांड हो जाएगा। ये आपका दो से तीन बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला सवाल देखिए, राजस्थानी गद्य और पद्य की विधाओं में वे रचनाएं जो किसी व्यक्ति एवं राजवंश की उपलब्धियों एवं घटनाओं का वर्णन करती है, ये क्या कहलाती है? तो दोस्तों ये आपकी वचनिका कहलाती है। ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट होना चाहिए। अगला सवाल देखिए, गीदड़ नृत्य का संबंध राजस्थान के किस क्षेत्र से है? तो गीदड़ नृत्य का संबंध किस क्षेत्र से हो जाएगा? ये शेखावटी से हो जाएगा। अगला सवाल देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन निर्गुण उपासना का अनुयायी था? तो निर्गुण उपासना का अनुयायी यहाँ पर कौन हो जाएगा? दादू दयाल जी हो जाएंगे। दादूपंथी संप्रदाय जो है ये निर्गुण उपासक संप्रदाय था। अगला सवाल देखिए, यहाँ पर सुमेलित करना है दोस्तों। एक तरफ आपका मेला दिया गया है, एक तरफ स्थान दिया गया है। बेणेश्वर मेला आपका नवा टापरा डूंगरपुर में लगता है, तो ए में आपका थर्ड हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। कैला देवी करौली से संबंधित है, जीण माता सीकर हो जाएगा, डिग्गी कल्याण जी का मेला आपका टोंक हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से राजस्थान के किस जिले में साक्षरता दर सबसे कम है? तो ये कहाँ पर हो जाएगी? जालोर में हो जाएगी और सबसे ज़्यादा कोटा में हो जाएगी। अगला सवाल देखिए, नीचे दो कथन दिए गए हैं दोस्तों। पहला कथन पढ़िए, काली मिट्टी राजस्थान के कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ जिलों में पाई जाती है। तो ये कथन आपका बिल्कुल सही दिया गया है। काली मिट्टी में नाइट्रोजन तो पर्याप्त मात्रा में होती है, परंतु कैल्शियम की कमी होती है। तो ये कथन आपका गलत हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। कथन वन सत्य है लेकिन कथन दो असत्य है। अगला सवाल देखिए, चित्रशाला कलाविधि निम्नलिखित में से किस स्थान में स्थित है? तो कलाविधि जो है ये आपकी बूंदी में स्थित है। ऑप्शन ए करेक्ट होना चाहिए यहाँ पर। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी आपकी चेनाब नदी हो जाएगी दोस्तों। ये आपका सेट ग्रेजुएशन में भी पूछा गया था। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला हिमालय पर्वत श्रृंखला से संबंधित है? तो ये आपकी कौन सी हो जाएगी? शिवालिक हो जाएगी। निम्नलिखित में से कौन सा दूसरी सेकंड जनरेशन का कंप्यूटर है? तो ये आपका E N I S E हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होना चाहिए। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सड़क सुरक्षा कार्य योजना अपनाने वाला प्रथम राज्य बना? तो ये राजस्थान बना था। ऑप्शन डी करेक्ट होगा यहाँ पर। वर्ष 2024-25 राजस्थान राज्य का बजट किसने प्रस्तुत किया? तो ये दिया कुमारी के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर, दिया कुमारी, ये यहाँ पर इन्होंने दिव्या लिख दिया। अगला सवाल देखिए, अयोध्या राम मंदिर के निर्माण में मुख्य वास्तुकार कौन है? तो मुख्य वास्तुकार आपके कौन हो जाएंगे अयोध्या राम मंदिर के निर्माण में? तो ये आपके चंद्रकांत सोमपुरा हो जाएंगे। ऑप्शन है यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, 2024 लोकसभा चुनाव के दौरान भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार थे। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। कौन सी सभ्यता धूलकोट व ताम्रवती नगरी के नाम से प्रसिद्ध है? तो ये आहड़ सभ्यता हो जाएगी, जो कि आपकी उदयपुर में स्थित है। अगला सवाल देखिए दोस्तों, कालीबंगा सभ्यता के संदर्भ में सबसे असत्य कथन का चयन करें। तो सबसे असत्य कथन यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? कालीबंगा में जुताई वाले खेत का कोई प्रमाण नहीं मिला, यह कथन आपका गलत हो जाएगा दोस्तों। कालीबंगा एक सुनियोजित शहर था, घरों के निर्माण के लिए धूप में बनी ईंटों का उपयोग किया जाता था, यह कथन आपका बिल्कुल सही है। प्राचीन दशरथी और सरस्वती नदी घाटी वर्तमान घग्गर नदी क्षेत्र ने कालीबंगा की सभ्यता को जन्म दिया, तो ये कथन भी सही है। और यह सभ्यता राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है, यह कथन भी आपका सही है। अनेकार्थक शब्द अक्सर का एक अर्थ है, तो ये क्या हो जाएगा? वर्ण हो जाएगा। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। शब्द युग्म अब्ज अब्द के लिए संगत अर्थ होगा, तो ये आपका कमल और बादल हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। उसने कुछ नहीं खाया, तो कुछ कौन सा सर्वनाम है? तो कुछ में आपका अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। कॉमन सेंस वाला सवाल है दोस्तों। अगला सवाल देखिए, पंचायती राज स्थापित करने वाला पहला राज्य था, तो पहला राज्य आपका कौन सा हो जाएगा? राजस्थान हो जाएगा। पंचायती राज से संबंधित काफ़ी सारे सवाल पूछे गए हैं। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किस निर्देशक सिद्धांत के अनुसार राज्य को ग्राम पंचायत का संगठन करने और उन्हें स्वशासन की इकाई के रूप में कार्य करने में सक्षम बनाने के लिए आवश्यक शक्ति प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 40 हो जाएगा। इसमें ग्राम पंचायत का उल्लेख है दोस्तों। अगला सवाल देखिए, एक उपकरण जो औद्योगिक रोबोट्स के परिचालन, कंप्यूटर गेम के खेलों एवं फ्लाइट में प्रशिक्षण अनुरूपकों के उपकरण के रूप में प्रयुक्त होता है, तो ये क्या कहलाता है आपका? जॉयस्टिक कहलाता है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर की लघुत्तम डाटा यूनिट है? तो लघुत्तम डाटा यूनिट आपकी क्या हो जाएगी दोस्तों? ये आपकी यहाँ पर निब्बल हो जाएगी। ऑप्शन भी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन के हिसाब से आपकी निब्बल हो जाएगी। अगला सवाल देखिए, खेतड़ी बासियाल संरक्षण रिजर्व निम्नलिखित में से राजस्थान के कौन से स्थान पर अवस्थित है? तो ये आपके झुंझुनू में अवस्थित है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। राजस्थान की सबसे लंबी नदी कौन सी हो जाएगी? तो ऑप्शन के हिसाब से आपकी चंबल नदी हो जाएगी दोस्तों। ऑप्शन भी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील है? तो वसा में घुलनशील आपका कौन सा हो जाएगा? बी और सी जो है दोस्तों, ये तो आपके जल में घुलनशील है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, सबसे अधिक स्थायी फुलरीन है, तो सबसे अधिक स्थायी फुलरीन आपका कौन सा हो जाएगा? सी सिक्सटी हो जाएगा। कार्बन का कौन सा अपरूप विद्युत का सुचालक है? तो ये आपका ग्रेफाइट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, राजस्थान के कृषि विकास में सबसे मुख्य बाधा क्या है? तो सबसे मुख्य बाधा क्या हो जाएगी? उर्वरकों की सीमित उपलब्धता, भूमि सुधार का अभाव, सिंचाई सुविधाओं का अभाव या वर्षा की अनियमितता और अनिश्चितता। तो राजस्थान में दोस्तों वर्षा की अनियमितता होती है और अनिश्चितता होती है, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। भारत सरकार द्वारा निम्न में से किस वर्ष में मुद्रा के विमुद्रीकरण की घोषणा की गई थी? तो ये 8 नवंबर 2016 को की गई थी, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, राजस्थान में भारतीय हथकरघा हैंडलूम प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका जयपुर में स्थित है दोस्तों, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। अगला सवाल देखिए, निम्न में से किस समिति ने भारतीय संविधान में आठ मौलिक कर्तव्यों को शामिल करने का सुझाव दिया था? तो आठ मौलिक कर्तव्यों को शामिल करने का सुझाव किसने दिया था? स्वर्ण सिंह समिति ने दिया था, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, संविधान सभा में भारत के संविधान के मुख्य प्रारूपकार कौन थे? तो मुख्य प्रारूपकार आपके कौन हो जाएंगे? बी एन राव हो जाएंगे दोस्तों, ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, यहाँ पर भी दोस्तों सुमिलित करना है, एक तरफ आपके अधिकार दिए गए हैं और उससे संबंधित है समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, ये यहाँ पर दिए गए हैं। तो स्वतंत्रता के अधिकार में आपका कौन सा हो जाएगा दोस्तों? जीवन और व्यक्ति व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा, बी में आपका वन हो जाएगा दोस्तों, बी में वन आपका एक ही ऑप्शन में दिया गया है। समानता का अधिकार सैन्य और शैक्षणिक उपलब्धियों को छोड़कर अन्य उपलब्धियों का उन्मूलन हो जाएगा। सी में आपका फोर हो जाएगा। सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार, अल्पसंख्यकों को शैक्षणिक संस्थान स्थापित कर उनका प्रशासन करने का अधिकार, और डी में आपका सेकंड हो जाएगा, यानी कि मानव तस्करी और जबरन श्रम पर प्रतिबंध प्रतिबंध, तो ये आपका डी में सेकंड हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है दोस्तों आपका, वेदना शब्द में युक्त प्रत्यय है, तो वेदना शब्द में युक्त प्रत्यय कौन सा हो जाएगा आपका? अना प्रत्यय हो जाएगा, सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में अग्नि के पर्यायवाची है, तो अग्नि के पर्यायवाची धूमकेतु हो जाएगा, पावक हो जाएगा, इसके अलावा कृषाणु हो जाएगा, तो ए डी ई यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से विज्ञ का विपरीतार्थक शब्द है, तो विज्ञ का विपरीतार्थक शब्द आपका कौन सा हो जाएगा? यह आपका अज्ञ हो जाएगा दोस्तों। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से हरि शब्द का प्रयोग किसके अर्थ में नहीं होता? तो हरि शब्द का प्रयोग किसके अर्थ में नहीं होता? तो ये समुद्र के अर्थ में नहीं होता है, ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। अगला सवाल देखिए, अश्वगंधा पौधे के किस भाग को दवाइयाँ बनाने के लिए मुख्यतः प्रयोग किया जाता है? तो ये आपकी जड़ हो जाएगी दोस्तों, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अगला सवाल देखिए, डाउन सिंड्रोम की एकाधिसूत्रता के कारण होता है। तो डाउन सिंड्रोम जो है ये आपका इक्कीसवें गुणसूत्र की एकाधिसूत्रता के कारण होता है दोस्तों, एकाधिसूत्रता के कारण होता है। तो डाउन सिंड्रोम गुणसूत्र 21 की एकाधिसूत्रता के कारण होता है, ये आपको ध्यान रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा रेशा उत्पादक पादप नहीं है? तो ये आपका खेजड़ी हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, वर्ष 2022-23 के अनुसार दुग्ध उत्पादन में राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? तो ये दूसरा स्थान हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, राणा सांगा की मृत्यु के पश्चात मेवाड़ का शासक कौन बना? तो ये कौन बने थे? राणा रतन सिंह बने थे। ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। सांगा की मृत्यु के बाद राणा रतन सिंह बने थे, विक्रमादित्य इसके बाद में बना था। अगला सवाल देखिए, केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये आपका भरतपुर में स्थित है। आज़ादी के समय आज के राजस्थान में कितनी रियासतें थी? तो 19 रियासतें थी दोस्तों, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, छठे एशियन ट्रैम्पोलिन जिम्नास्टिक चैंपियनशिप में निम्न में से किसने रजत पदक जीता? तो जिम्नास्टिक देखते आपको याद आ जाना चाहिए, दीपा कर्माकर। अगला सवाल देखिए, भारत के प्रधानमंत्री द्वारा देश की पहली अंडर वाटर मेट्रो लाइन का उद्घाटन किस शहर में किया गया था? तो ये दोस्तों आपका कहाँ पर किया गया था? कोलकाता में किया गया था। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2024 का विषय थीम क्या है? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2024 की विषय थीम क्या हो जाएगी दोस्तों? ये आपकी हो जाएगी विकसित भारत के लिए देसी प्रौद्योगिकी तकनीकें। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में नज तत्पुरुष समास का एक उदाहरण है। तो नज तत्पुरुष समास का उदाहरण आपका कौन सा हो जाएगा दोस्तों? तो यहाँ पर बेकाम और अधर्म दोनों यहाँ पर सही दिए गए हैं दोस्तों। तो इनमें से बोर्ड के द्वारा क्या माना जाता है वो हम देखते हैं, बट अधर्म इसका ज़्यादा करेक्ट होना चाहिए। दत्त चित्त में कौन सा समास है? तो दत्त चित्त में आपका कौन सा समास हो जाएगा दोस्तों? तो दत्त चित्त में आपका दोस्तों तत्पुरुष समास हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, दत्त में चित्त, इस तरीके से होना चाहिए, तत्पुरुष समास होना चाहिए। बाकी देखते हैं इसका आंसर क्या हो सकता है। प्रत्युपकार शब्द में निहित उपसर्ग है, तो प्रत्युपकार में आपका प्रति उपसर्ग हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, सालार वन के बारे में सबसे असत्य कथन का चयन कीजिए। तो सबसे असत्य कथन आपका कौन सा हो जाएगा यहाँ पर? टीक विशेष रूप से सिर्फ सालार वनों में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला वृक्ष है। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से अरावली पर्वतमाला का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? तो अरावली पर्वतमाला का सबसे ऊंचा शिखर गुरु शिखर हो जाएगा, 1722 मीटर। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। तो जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण आपका कौन सा हो जाएगा? तूफान हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा।
सर्वनाम के कितने मुख्य भेद होते हैं? तो सर्वनाम के छह मुख्य भेद होते हैं दोस्तों। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी युक्त शब्द है, तो शुद्ध वर्तनी युक्त शब्द आपका कौन सा हो जाएगा? अधीन हो जाएगा, महत्व हो जाएगा। पुरस्कार जो है दोस्तों ये यहाँ पर नहीं होगा, क्योंकि पुरस्कार में स जो है वो नॉर्मल वाला आता है, तो यहाँ पर बी आपका कैंसिल हो जाएगा। बी कैंसिल होते हैं, यहाँ पर एक ही ऑप्शन आपका बच रहा है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, करेवा निर्माण निम्नलिखित में से किस फसल के लिए उपयोगी है? तो करेवा का संबंध किससे हो जाएगा? जाफरान केसर से हो जाएगा। ये सवाल आपका एलडीसी के एग्जाम में पूछा गया था और दोस्तों यही सवाल आपका फिर सेट ग्रेजुएशन में भी आया था और अभी ये यहाँ पर भी पूछा गया है। ब्रिटिश द्वारा अवध के विलय के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अवध का जब विलय हुआ था तब लॉर्ड डलहौजी था। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राजस्थान लोक सेवा आयोग के कार्यों के विषय में जानकारी प्रदान करता है? तो ये आपका 320 हो जाएगा दोस्तों, अनुच्छेद 320 हो जाएगा। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है? तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति एक सौ चौंसठ एक के अनुसार की जाती है। ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, अगस्त 2024 में राजस्थान के राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? तो राज्य निर्वाचन आयुक्त आपके कौन हो जाएंगे? मधुकर गुप्ता हो जाएगी। चौवालीसवें संशोधन अधिनियम द्वारा निम्नलिखित में से किस मौलिक अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया है? तो दोस्तों संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया है चौवालीसवें संशोधन के द्वारा। और ये कब हुआ था आपका? चौवालीसवां संविधान संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था। अगला सवाल देखिए, किस तिथि को आरबीआई ने 2000 के करेंसी नोट के प्रसार को रोकने की घोषणा की थी? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा 19 मई 2023, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। राजस्थान राज्य में पंचायती राज व्यवस्था में महिलाओं के लिए आरक्षण का प्रतिशत कितना है? तो दोस्तों राजस्थान राज्य के अंदर ये 50 परसेंट है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। अगला सवाल देखिए, किस योजना के तहत राजस्थान में सितंबर 2022 तक 3.25 करोड़ खाते खोले जा चुके हैं? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा प्रधानमंत्री जनधन योजना, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, Rajiv Gandhi fintech digital institute Rajasthan में कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये आपका कहाँ पर हो जाएगा? जोधपुर में हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। राजस्थान के निम्नलिखित बांधों में से कौन सा बांध चंबल नदी पर नहीं है? तो चंबल नदी पर यहाँ पर कौन सा नहीं है? कोटा बैराज है, गांधी सागर है, राणा प्रताप सागर है, रामगढ़ बांध नहीं है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में शुद्ध लिखित वाक्य है, तो शुद्ध लिखित वाक्य आपका कौन सा हो जाएगा? मेरी बात सुनो, ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, मेरी बात सुनो। अगला सवाल देखिए, आदि से अंत तक, तो इसको सुमेलित कीजिए, आदो पांच हो जाएगा। ये शायद आपका कल भी पूछा गया था दोस्तों। ए में आपका सेकंड होता है, एक ही ऑप्शन में दिया गया है। जल से परिपूर्ण, बी में वन हो जाएगा आपका अनूप, चोट खाया हुआ आहत हो जाएगा, तिनकों से बना घर उटज हो जाएगा, ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। तंग करना इस अर्थ के लिए किस मुहावरे का प्रयोग होता है? तो इसके लिए नाच नचाना, ऑप्शन बी करेक्ट होना चाहिए। अगला सवाल देखिए, ज्ञापन के लिए अंग्रेजी के किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो मेमोरेंडम का प्रयोग किया जाता है। कार्यालय पत्रों के अधोलेख में निम्न में से किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों कार्यालय पत्रों के अधोलेख में भवदीय शब्द का प्रयोग किया जाता है। अब भवदीय यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया नहीं है, तो भवदीय की जगह आपका आपका विश्वासी सही हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन पानी में डूब जाएगा? तो पानी में कौन डूब जाएगा? स्टेनलेस स्टील की गेंद। यहाँ पर ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अधातु इलेक्ट्रोड बनाने के लिए प्रयोग में लिया जाता है और जो विद्युत का सुचालक भी है? तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा आपका? ये ग्रेफाइट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, तो दोस्तों यहाँ पर जो भी इंपॉर्टेंट सवाल थे वो हमने डिस्कस किए हैं जो कि हमसे बन सकते थे। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं दोस्तों। Thank you so much. और इसकी कंप्लीट आंसर की अपलोड कर देंगे तो वहाँ से आप मिला लेना।